Cell organelles endoplasmic reticulum. इससे पहले लास्ट वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था plastids and mitochondria, their structures and functions. तो चलिए आज हम Endoplasmic Reticulum को Study करना स्टार्ट करते हैं। Endoplasmic Reticulum को के आर पॉटर नाम के साइंटिस्ट ने 1945 में रैट के सेल में फर्स्ट ऑफ ऑल रिकॉग्नाइज किया था। अब हमें समझना है Endoplasmic Reticulum के मीनिंग क्या होते हैं। तो इसका मीनिंग समझाने के लिए मैंने Endoplasmic Reticulum को टू पार्ट में डिवाइड किया है। First is endoplasmic and second is reticulum. Endoplasmic means inside the cytoplasm and reticulum means network. अब इनसाइड द साइटोप्लाज्म जो स्ट्रक्चर नेटवर्क के फॉर्म होते हैं उसे हम Endoplasmic Reticulum के नाम से जानते हैं। और सेल के अंदर Endoplasmic Reticulum membrane bounded organelles होते हैं। मीन्स कि सेल के अंदर Endoplasmic Reticulum का स्ट्रक्चर चारों तरफ से मेम्ब्रेन से बाउंडेड होता है या सराउंडेड बोल सकते हैं। ये चारों तरफ से मेम्ब्रेन से घिरे होते हैं। Endoplasmic Reticulum में नंबर ऑफ सीट्स और ट्यूब्स पाए जाते हैं। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि Endoplasmic Reticulum किस चीज़ से बना होता है। ER, that is endoplasmic reticulum, is made up of lipids and proteins. ER lipids और प्रोटीन से बने होते हैं। जब सेल के अंदर हम माइक्रोस्कोपिक Study करते हैं तो Endoplasmic Reticulum हमें ती, तीन फॉर्म्स में देखने को मिलता है। फर्स्ट है लॉन्ग ट्यूब्यूल्स और tube like structure, second is cisternae और lumen, and third is vesicles. तो सबसे पहले हम लॉन्ग ट्यूब्यूल्स को देखेंगे। जैसा कि ये नाम से ही स्पष्ट है, long tubules means tube like structure. तो आपको पिक्चर में मैं शो कर रही हूँ।
Endoplasmic Reticulum जो यहाँ पर ट्यूब के रूप में स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये लॉन्ग ट्यूब्यूल्स हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर हैं। सेकेंड सिस्टर्नी मीन और ल्यूमेन, ये फोल्डेड स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इसे हम सिस्टर्नी के नाम से जानते हैं। एंड थर्ड इज वेसाइकल्स। तो इनके बीच में जो स्पेस पाए जाते हैं उसे हम वेसाइकल्स के नाम से जानते हैं। अब हम इसका Endoplasmic Reticulum का अटैचमेंट पढ़ेंगे। तो Endoplasmic Reticulum टू साइड से अटैच्ड होता है। ई आर एक साइड से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो आपको शो हो रहा है, तो यहाँ देखिए कि Endoplasmic Reticulum सबसे पहले एक साइड से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से अटैच्ड होता है और दूसरे साइड से अगर मैं यहाँ पर प्लाज्मा मेम्ब्रेन को शो करने के लिए एक लाइन ड्रॉ करूं, ये आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तो दूसरे साइड से ई आर प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच्ड होता है। इस तरह से ई आर टू साइडेड अटैचमेंट रखता है, शो करता है। वन साइड यह न्यूक्लियस से और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से अटैच्ड होता है और अदर साइड यह प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच्ड होता है। तो इस तरह से अभी तक हमने सीखा है कि Endoplasmic Reticulum तीन फॉर्म में पाए जाते हैं, long tubules, cisternae, vesicles and इसका अटैचमेंट अभी तक देख चुके हैं, जिसमें अटैचमेंट में हमने देखा है कि ई आर एक साइड से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से और अदर साइड से प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच्ड होता है। तो चलिए अब इसका हम नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक देख रहे हैं। अब हम पढ़ेंगे Types of Endoplasmic Reticulum.
तो Endoplasmic Reticulum जैसा कि हमें सेल में देखने को मिलता है, उसके आधार पर हम इसे टू टाइप्स में कैटेगराइज करते हैं। फर्स्ट है रफ Endoplasmic Reticulum और R E R, second smooth endoplasmic reticulum S E R. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम आर ई आर को देखेंगे। प्रोटीन सिंथेसिस साइट है, मीन्स जहाँ पे आर ई आर होते हैं वहाँ पे प्रोटीन का सिंथेसिस होता है, इसलिए यह हमें रफ दिखता है। Second is ribosomes present on its surface. तो जैसा कि पिक्चर में मैंने आपको दिखाया था, यहाँ देखिए ये डॉट टाइप स्ट्रक्चर जो आपको दिख रहे हैं, ये सब Endoplasmic Reticulum पर जो है राइबोसोम्स हैं और राइबोसोम्स हैं और यहीं पे प्रोटीन का सिंथेसिस भी होता है। Function of R E R, तो R E R membranous protein synthesize करता है। इसका मतलब कि आर ई आर जो मेम्ब्रेन पे प्रोटीन होते हैं उसको सिंथेसाइज करता है। Second is S E R. S E R को मैं आपको अभी बताई थी, इसका फुल फॉर्म होता है स्मूथ Endoplasmic Reticulum और एस ई आर पर राइबोसोम्स अपीयर नहीं होते हैं, मतलब एब्सेंट होते हैं, इसलिए हम इसे स्मूथ Endoplasmic Reticulum बोलते हैं। अब इसका हम function देखेंगे, function of S E R. तो एस ई आर जैसे आर ई आर आपका प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है, उसी तरह R E R S sorry S E R hormones जैसे स्टेरॉइड्स एंड सेक्स हार्मोन्स ये प्रोड्यूस करते हैं। सेल के अंदर स्टेरॉइड्स एंड सेक्स हार्मोन को एस ई आर प्रोड्यूस करता है। अब हमें लास्ट में पढ़ना है function of E R, function of endoplasmic reticulum.
तो E R forms plasma membrane of cell. E R के कारण ही प्लाज्मा सेल का प्लाज्मा मेम्ब्रेन फॉर्म होता है। E R forms network system. जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताई थी कि ई आर का meaning endoplasmic means inside the cytoplasm and reticulum means network. तो इस तरह से इसका न्यू फंक्शन क्रिएट हो गया कि E R forms network system, यानी सेल के अंदर जो नेटवर्क सिस्टम होते हैं वो Endoplasmic Reticulum फॉर्म्स करता है। Endoplasmic reticulum creates channel between cytoplasm and nucleus. इस पॉइंट्स को हमें अच्छे से समझना है क्योंकि इसके ई आर के फंक्शन में ये पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है। तो सेल के अंदर मीन साइटोप्लाज्म में और न्यूक्लियर न्यूक्लियस के अंदर जो एक्सचेंज होता है inside the nucleus and inside the cytoplasm, तो ये सारे फंक्शन ई आर शो करता है। तो ये सारे फंक्शन ई आर के द्वारा कंप्लीट किया जाता है कि जैसे न्यूक्लियस में जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं वो साइटोप्लाज्म में बाहर आते हैं और साइटोप्लाज्म से जो न्यूक्लियस को इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो न्यूक्लियस के अंदर ई आर के द्वारा सप्लाई किया जाता है। इस तरह से एक साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के बीच में ई आर एक चैनल क्रिएट करता है। इसलिए हम इसे बोल सकते हैं कि E R creates channel between cytoplasm and nucleus. और आर ई आर के फंक्शन में मैंने आपको बता, बताया था कि R E R synthesize protein, ये तो क्लियर है। S E R R E R की तरह जैसे R E R protein synthesis में हेल्प करता है, सेम उसी तरह एस ई आर का फंक्शन होता है कि यह फैट मॉलिक्यूल्स बनाता है। और आर ई आर का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फंक्शंस है ये डिटॉक्सीफाई पॉइजन्स एंड ड्रग्स करता है, जो सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म के अंदर या न्यूक्लियस के अंदर जो भी पॉइजन्स, पॉइजनस थिंग्स होते हैं और ड्रग्स होते हैं उस सबको ई आर डिटॉक्सीफाई करता है। इस तरह से हम बोल सकते हैं कि E R works as factory. Cell में जैसे न्यूक्लियस का, न्यूक्लियस को सेल का हम ब्रेन कह सकते हैं, उसी तरह ई आर को हम सेल का Factory बोल सकते हैं।
इस तरह से आपका ई आर कंप्लीट होता है। तो ई आर में हमने सीखा है कि ये तीन फॉर्म में पाए जाते हैं, लॉन्ग ट्यूब्यूल्स, सिस्टर्नी, वेसाइकल्स। फिर हमने इसका अटैचमेंट देखा कि ई आर एक तरफ से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से और दूसरी तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन से जुड़ा होता है। फिर इसके Types में हमने पढ़ा कि ई आर टू Types के होते हैं, R E R and S E R. तो आर ई आर का मेन function होता है यह यह प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। Same as as it is S E R हमें फॉट फैट मॉलिक्यूल को में बनाने में हेल्प करता है। लास्ट में हमने पढ़ा है कि functions ऑफ आर ई आर, उसमें मैंने आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट
फिर से बोलो लास्ट में मैंने पढ़ा है। फिर से बोलो लास्ट में मैंने पढ़ा है।
तो लास्ट में मैंने आपको functions ऑफ ई आर पढ़ाया है, जिसमें दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट थे। फर्स्ट था यह एक नेटवर्क क्रिएट करता है। Second, E R creates channel between cytoplasm and nucleus. इस तरह से हम ई आर को Factory ऑफ द Cell कह सकते हैं। तो चलिए आज आपका Endoplasmic Reticulum कंप्लीट हुआ। Thank you.